हेलो गाइस, आज बनाएंगे dhaba Style Soya chap, लेकिन बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। तो इसके लिए चार ग्लास पानी गर्म किया है, फिर इसमें हाफ लेमन का जूस डाला है, 500 ग्राम Soya Chap डाला है। ढक्कन से कवर कर देंगे और पाँच मिनट तक इसे उबालेंगे। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे, इसे निकाल लेंगे। ठंडा हो जाने के बाद सबसे पहले इसके स्टिक्स को रिमूव करेंगे और इसके पीसेस कर लेंगे। जब तक इसके पीसेस कर रहे हैं, साथ ही साथ मैंने तेल गरम कर लिया है। हाई फ्लेम पर Soya Chap को फ्राई करेंगे और इसे चलाते हुए ही गोल्डन हो जाने तक फ्राई करेंगे। जब गोल्डन हो जाएगा तब इसे निकाल लेंगे। Soya Chap को तो मैंने पहले ही उबाल लिया था और अब यहाँ पे मैंने इसे फ्राई भी कर लिया है। फ्राई करने से इसके अंदर बहुत ही जाली बन जाता है, जो कि आगे आपको बताऊंगी क्या होगा इससे। अभी यहाँ पे देखें, मैंने ली है दही, ये घर की दही है और ये खट्टी नहीं है, सो दही खट्टा ना लें तो ज़्यादा अच्छा होगा। इसमें आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच देगी मिर्च और नमक डाला है आधा चम्मच, हाफ लेमन का जूस डाला है, इसे मिक्स कर दिया है। अब मिक्स करते हुए आपको इस बात का ध्यान रखना है कि इसमें जो आप गुठलियाँ देख रहे हैं ना, ये नहीं रहने देना है। इसके लिए मैंने इस तरह से इसे फेंट लिया है। इससे क्या होगा कि इसका दिखने में अच्छा नहीं लगेगा, फटी फटी सी दही दिखेगी, दिखने में बहुत ही बेकार लगेगा। सो अच्छे से दही को फेंट लें। अब इसमें मैंने डाला है Soya Chap और इस बात का भी ध्यान रखें कि Soya Chap गर्म नहीं डालें इसमें। पंद्रह मिनट के लिए इसे रख दिया है। अब उसी कढ़ाई में मैंने जो बचे हुए तेल में ही प्याज को डाला है। प्याज चार से पाँच हैं, मीडियम से छोटे साइज़ के प्याज थे और साथ में पाँच सात लहसुन की कलियाँ। मीडियम फ्लेम पर इसे गोल्डन होने तक फ्राई किया है। अब इसमें मैंने डाला है तीन हरी मिर्च और चार से पाँच मीडियम से छोटे साइज़ के टमाटर भी थे और इसे बिल्कुल ही गल जाने तक पकाएंगे। फिर इसे निकाल लिया है। ठंडा हो जाने के बाद इसे ग्राइंड करेंगे। तो इसमें डाला है मैंने भिगोया हुआ बादाम। आप बादाम की जगह चाहें तो काजू भी डाल सकते हैं। दूसरी कढ़ाई में चार टेबलस्पून तेल गरम किया है। फिर इसमें मैंने बटर भी ऐड किया है, इससे स्वाद इसका बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। दो सूखी मिर्च और साथ में सिनेमन स्टिक, एक हरी इलायची, आधा छोटा चम्मच जीरा, तीन से चार चुटकी इसमें मैंने डाला है हींग। हींग ऑप्शनल है। दस सेकेंड्स तक इसे भुना है। अब इसमें ग्राइंडेड मसाले को मैंने डाला है।
साथ में थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है। तो अभी आप देखेंगे कि भूनते हुए आपको ऐसा लगेगा कि इसे ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन थोड़ा भुनेंगे क्योंकि इसमें और मसाले मैंने ऐड किए हैं। मुझे लगा देगी मिर्च कम है तो मैंने और आधा चम्मच देगी मिर्च डाला है। साथ में रेडीमेड Soya Chap का मसाला आता है, आपको मिल जाएगा मार्केट में, वो मैंने तीन चम्मच डाला है, इसे मिक्स किया है और दो तीन मिनट तक भुना है। दो तीन मिनट के बाद थोड़ा सा और पानी ऐड करके इसे मिक्स किया है और फिर इसमें मैंने डाला है मैरिनेटेड Soya Chap. Soya Chap को भी इसमें इसमें जो पानी लगे हुए थे वो इसमें साथ में डाल दिया है और पाँच मिनट तक और मसालों के साथ इसे भुनेंगे। अब मैंने बोला था ना कि जो जाली आ जाती है वो अगर जाली बन जाती है तो ये मसाले को अच्छे से एब्जॉर्ब भी कर लेती है, अंदर तक मसाले को ये अंदर तक जाएगा तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। पाँच मिनट के बाद इसमें पानी ऐड किया है सिर्फ एक गिलास और इसे कवर कर दिया है पाँच सात मिनट के लिए। सात मिनट के बाद इसमें मैंने डाला है कोरिएंडर लीव्स। आप इसमें कसूरी मेथी भी ऐड कर सकते हैं। फ्लेम को बंद कर दिया है। आप इसे नान के साथ, रुमाली रोटी के साथ खा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगेगा। सो आपने देखा बहुत ही आसान तरीके से बनाया है। Recipe अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब। धन्यवाद।